तो बात करूँ शौरंग पर्वम की कहानी की तो टीनू आनंद जी ने कहा था कि salaar movie इसमें बहुत सारा Mahabharat है। तो सोचो, अगर Mahabharat के भगवान श्री कृष्ण जी और कर्ण जी इनका कैरेक्टराइजेशन में लाकर मेटाफोर वे आपको एक हीरो दिखाया जाए तो कैसा लगेगा? तो सबसे पहले एक चीज क्लियर कर दूं, इसमें Mahabharat दिखाई है लेकिन मेटाफोर वे। दूसरी बात, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भगवान कृष्ण जी या फिर कर्ण को मेटाफोर वे उसी तरह दिखाया जैसे वो Mahabharat में थे, मतलब भगवान कृष्ण जी महान सबका भला करने वाले नहीं, मैं उनकी कहानी की बात कर रहा हूँ कि उनकी जो कहानी थी Mahabharat में, इसके ऊपर आगे बात करेंगे। और कर्ण का जो सैक्रिफाइस है, दोस्ती के लिए अपना जीवन दे देना, सब कुछ त्याग कर देना, दान कर देना, हमेशा दानवीर रहना, तो इन चीजों की बात कर रहा हूँ मैं। और ये इसलिए क्लैरिफाई कर रहा हूँ क्योंकि मुझे भी पता है prabhas ने कई सेंस में स्मोकिंग की है और कई सारी चीजें की, तो मैं कंपेयर ही नहीं कर सकता महान भगवान से और कर्ण जी भी से। मैं कह रहा हूँ उनके कैरेक्टराइजेशन, मतलब prabhas जितने भी कैरेक्टर है मेटाफोर वे Mahabharat से लिए, उनकी स्टोरी से लिए। तो आते हैं फिर से शौरंग पर्वम की कहानी के ऊपर और salaar Mahabharat के रेफरेंस के बारे में। तो हम सबको पता है Mahabharat धर्म और अधर्म की लड़ाई थी, तो यहाँ पर भी मैं कहूँगा, मैं धर्म और अधर्म की लड़ाई तो नहीं कहूँगा, लेकिन राजगद्दी के लिए एक लड़ाई हो रही है। और जिस तरह Mahabharat में अर्जुन जी परेशानी में आ गए थे कि उनको अपने ये भाई के खिलाफ, भाइयों के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, अपनों के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, लेकिन वो उनको लोगों की भलाई के लिए करना ही पड़ता है। उसी तरह आप देखोगे तो पृथ्वीराज सुकुमारन वरदराजा मन्नार अपने ही बहन और भाई के खिलाफ लड़ता है, अपने ही पिता के खिलाफ लड़ता है गद्दी के लिए, और वो अपने भाई से भी बहुत ज्यादा प्यार करता है। prabhas देखोगे तो उसको बोला दिखाया है कि वो बच्चों के साथ बच्चा बन जाता है, वो हमेशा हर किसी की मदद करता है। और दूसरी बात, जैसे मैंने कहा कर्ण जी का एक कैरेक्टराइजेशन, दोस्त मदद करता है, जिससे दुर्योधन कर्ण जी की मदद करता है तो कर्ण जी उसके लिए अपने पूरी जान लगा देते हैं। कर्ण जी के होते हुए कोई भी दुर्योधन का कुछ कर नहीं सकता था। वैसे ही यहाँ पर वही देखा है कि prabhas के रहते, salaar के रहते वरदराजन मन्नार को कोई कुछ नहीं कर सकता। लास्ट में हमें पता चलता है कि तीन ट्राइब थे अंसार वर्ल्ड में, लेकिन शौरंगा ट्राइब का लीडर ना बन सके, इसलिए राजमन्नार उन्हें खत्म कर देता है, लेकिन उसमें से एक बच जाता है और prabhas भी उसमें से एक है। और Mahabharat तो शौरंग पर्व में देखने को मिलेगी आपको। पॉलिटिक्स Mahabharat जाना जाता है, उसके कैरेक्टर, उसके पॉलिटिक्स चलते हुए, और जो भी Mahabharat में हुआ है वो कहीं ना कहीं दुनिया में हर किसी के साथ होता ही है। मतलब ये समझ लो कि Mahabharat में हम सबकी जिंदगी दिख चुकी है, Mahabharat में हम सबकी जिंदगी का प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी है। तो फिर से आए तो लास्ट में हमें ये सेट किया जाता है। तो लास्ट में हम देखते हैं फाइनली prabhas यानी salaar, वरदा, वरदा का भाई एक तरफ हो जाते हैं, और राधा रामा यानी वरदा के जो बहन दिखाई है सौतेली, राजमन्नार की बेटी और बेटा पहला पत्नी से रुद्रा, वो एक हो जाते हैं। सीज फायर होने के बाद जो ओम नाम का कैरेक्टर है रुद्रा उससे भी बोलते हैं मामा मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, बल्कि हम दोनों मिलकर राज करेंगे। तो इससे कुछ याद आया होगा तुम लोगों को, शकुनी मामा। Mahabharat में शकुनी मामा का बहुत बड़ा रोल रहा है। और यहाँ पर अब तो सिर्फ कैरेक्टर सेटअप हुए फर्स्ट पार्ट में, अब आगे देखने को मिलेगा। जैसे जो ओम कैरेक्टर है शकुनी मामा जैसे हमेशा एक के बाद एक चालें चलकर जीतने की कोशिश करते रहते हैं, उसी तरह गरुड़ा यानी रुद्र मन्नर को आगे रखे, उसकी बहन को आगे रखे, ये चालें चलता जाएगा। और दूसरी बात आप देखोगे वरदा के भाई को भी prabhas से हमेशा जलन होती रहती है, क्योंकि prabhas के आने के बाद उसका भाई prabhas को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है, तो ये उसके भाई को देखा नहीं जाता और वो बोलता है मैकेनिकल चला सकता है क्या। तो ये सब यही दिखा रहा था कि उसे prabhas को आने नहीं देना था खानसर में, तो वो आगे जाके prabhas के खिलाफ कटकारस्तान करेगा, लेकिन prabhas उसे मार डालेगा, तो उसके वजह से भी इन दोनों में दूरी आ जाएगी वरदा मन्नर और इसमें। और जैसे उग्रम में दिखाया था कि वो अपनी माँ की शपथ लेता है, उसके माँ की वजह से उसका दोस्त उसे जिंदा छोड़ देता है, उसी तरह salaar में भी prabhas अपनी माँ की शपथ लेते हैं कि वो कभी नहीं लड़ेगा। इसलिए देखोगे इंटरमिशन में माँ के कहने पर ही वो फाइट करता है, क्योंकि उसने शपथ ली होती है कि जब तक माँ नहीं कहेगी तब तक वो लड़ेगा नहीं। यानी जब वरदा मन्नार उसे मारने आता है तो दोस्ती की वजह से, और वो फिर खान सर कभी ना आएगा इस शर्त पर उसे छोड़ देता है। लेकिन उससे पहले ये जितने भी रा, राजमन्नार है, वरदा है, यानी गरुड़ा का कैरेक्टर प्रभास इन सबको मार डालेगा, लेकिन इनका बदला लेगा राधा रामा। और भी कई कैरेक्टर थे पंडित जिनको सेटअप किए और जिनको सेकंड पार्ट में दिखाया गया कि इनका क्या रोल था। अब वो देखना तो होगा कि इन कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करके कहाँ लेकर जाते हैं। लेकिन राधा रामा राधा रामा मन्नार का बहुत बड़ा रोल लेने वाला है सलार के दूसरे पार्ट में। और नो डाउट सलार अपने दोस्त को गद्दे पर बैठा ही देगा और वो कुछ रूल्स भी तय करेगा जो लगता है उसे फिजूल है, वो अपने हिसाब से खान सर की दुनिया बनाएगा। और हो सकता है कि मूवी ट्रायोलॉजी में आए। पहले में इन्होंने खान सर का वर्ल्ड दिखाया, यानी सलार का इंट्रोडक्शन दिखाया और खान सर का वर्ल्ड सेटअप किया। दूसरे में एक्सप्लोर करेंगे खान सर का वर्ल्ड और लास्ट तक आते आते दिखा देंगे कि इन दो इन दोनों की दोस्ती कैसे टूटी। और हो सकता है तीसरे पार्ट में या इन दोनों की दुश्मनी एंड होगी या फिर नहीं, यानी तीसरा पार्ट फ्रेंडशिप के ऊपर होगा। मुझे तो चांसेस लग रहे हैं दूसरे पार्ट में मूवी खत्म हो सकती है, तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए ओवरऑल बोलूं शॉर्ट में क्या होगा। तो शौरंग पर्व में जब गद्दे के लिए सब लड़ रहे होंगे तो दो गुटों में, दो ग्रुप में सब पड़ जाएंगे। एक मतलब राधा रामा, रुद्र और ओम, यानी गरुड़ा उसकी बहन और उसका मामा, एक वाली और गुरुंग चिका, इन दोनों का क्या होगा अगले में देखेंगे। और वरदा उसका भाई और बाजी। और रही तो राजमन्नार मरने के बहुत चांसेस है और वो शौरंग ट्राइब फिर से अपना अस्तित्व बना लेगी, लेकिन राजगद्दे तो फिर से मन्नार ही लेगा, वरदा मन्नार। और राधा रामा अपने भाई और मामा का बदला लेगी दूसरे पार्ट में। और हो सकता है कि जब में जैसे ट्विस्ट निकला कि गरुड़ा जिंदा है, गरुड़ा का भाई से कुछ कैरेक्टर फिर से जिंदा होने के भी चांसेस है। और दूसरी बात ये जो खान सर की स्टोरी भी ली गई है ये इंडिया में कहीं रियल जगह से ली गई है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हैदराबाद में नाइनटीन फोर्टी एट में इंडिया को आजादी मिल गई थी, लेकिन हैदराबाद को एक साल बाद मिली थी रजाकार के चलते, जिसके बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ऑपरेशन पोलो चलाया था और रजाकार को भगा दिया था और हैदराबाद को इंडिया में शामिल कर लिया था। और उसी तरह गोवा भी पुर्तगीज से बहुत समय बाद आजाद होकर इंडिया में आया। तो ऐसे कई जगह पर हुए और उसी से इंस्पिरेशन लेकर prashanthneel ने खान सर वर्ल्ड बनाया। तो एक्सप्लेनेशन कैसा लगा वो कमेंट कर जरूर बताओ, आपकी क्या थ्योरीज है वो कमेंट कर कर बताओ।